Cause I just wanna go, go, go to the deep end. I just wanna go.
आज की इस वीडियो में फ्रेंड्स मेरे पास Realme का C55 है और मैं आज की इसी वीडियो में आपको बताऊंगा इस फोन के top 35 plus tips and trick और कुछ हिडन फीचर्स जिनका यूज करके इस फोन को और भी बढ़िया तरीके से आप यूज कर सकते हो और भी यूनिक कर सकते हो। अगर आप जानना चाहते हो उन फीचर्स के बारे में तो वीडियो को लास्ट तक देखिए, वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक कीजिए। चलिए फ्रेंड्स इस वीडियो को बिना टाइम वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं। आपके कंट्रोल पैनल में जो आपको कलर देखने को मिल रहा है, इन कलर को आप चेंज कर सकते हो। इनका जो पैटर्न आप देख रहे हो, आप इन पैटर्न को भी चेंज कर सकते हो। यहाँ तक कि जो आपकी होम स्क्रीन की ऐप्स आप देख रहे हैं, इनका भी पैटर्न आप बदल सकते हो। इनको बदलने के लिए आपको जाना रहेगा फोन की सेटिंग में। इसके बाद वॉलपेपर एंड स्टाइल पर आप क्लिक कीजिए। इस पर क्लिक करते ही अगर आपको यहाँ पे अपनी आइकन वगैरह चेंज करना है, स्टाइल चेंज करना है, तो यहाँ सभी कंडीशन को अलाउ कीजिए एंड आपको आइकन पर क्लिक करना होगा। अब जिस भी ऐप्स को आप यहाँ पे चेंज करना चाहते हैं ऐप्सों के आइकन को, तो यहाँ आपको क्लिक करके सेलेक्ट करनी है तो ये चेंज हो जाएंगे। इसके अलावा आप कस्टम करके अपने हिसाब से भी बना सकते हो, इसके लिए आप कस्टम पर क्लिक कीजिए। अब यहाँ पे आपको अलग-अलग शेप आपको देखने को मिल जाएंगे, जिस शेप में आप रखना चाहते हो अपने ऐप्सों के लिए उस शेप को आप सेलेक्ट कीजिए। एंड यहाँ पे आपको ये सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे रिसाइज वगैरह के भी ऑप्शन आएगा, जैसे कि आप इसको यहाँ पे जो नेम रहेगा उसको आप रिसाइज कर सकते हैं, जो भी आप जितना रिसाइज वगैरह करना चाहते हैं। यहाँ तक कि जो आइकन साइज है वो भी आप छोटा बड़ा यहाँ पे आप इस तरह से कर सकते हैं। तो ये फीचर एडवांस मिल जाता है इस फोन के अंदर, जो भी आपको अच्छा लगे आप यहाँ सेट कर सकते हो। इसके अलावा अगर आप चाहें तो इसको कलर को बदलना तो वो भी बदल सकते हो, जिसके आप कलर पर क्लिक करके यहाँ पे आपको अलग अलग कलर देखने को मिलेंगे, उनको चेंज कर सकते हो। यहाँ से आप इनके कलर को बदल सकते हो। यहाँ पे आप जैसे इसको ऑन करेंगे तो ये सब आप कलर वगैरह आपको बहुत आसानी से बदल सकते हो। अब चलिए जो आपके कंट्रोल पैनल में जो कलर आप देख रहे हो ये बदल चुका है। इसके जो पैटर्न है आप चाहें तो इसको भी चेंज कर सकते हो। इसके लिए आप क्विक सेटिंग पर क्लिक कीजिए। अब यहाँ से अपने पैटर्न को सेलेक्ट कीजिए, जो भी पैटर्न आपको अच्छा लगता हो। जैसे कि मुझे ये सही लग रहा है मैं इसको सेट करूंगा। अब आप देखेंगे आपके कंट्रोल पैनल में कुछ इस तरह का ये पैटर्न देखने को मिल जाएगा। इस तरह से आप इसको बहुत आसानी से आके चेंज कर सकते हो। यहाँ पे इस फोन की फॉन्ट्स वगैरह चेंज करना चाहते हो तो फॉन्ट्स पर क्लिक करके आप यहाँ पे फॉन्ट्स को बदल सकते हो। मोर फॉन्ट्स को डाउनलोड करने के लिए आप थीम वाला एक ऐप्स मिलेगा इस फोन के अंदर, उसमें जाके और भी फॉन्ट्स को आप इस फोन के अंदर ऐड कर सकते हो। थीम को चेंज करने के लिए थीम पर क्लिक करके इस फोन की आप थीम्स को बदल पाओगे। तो यहाँ पे आपको सभी कंडीशन को एक्सेप्ट एंड एग्री करके थीम वगैरह अप्लाई करने का ऑप्शन आपके सामने मिलेगा, यहाँ से आप चेंज कर पाओगे। इस फोन की जो फ्लैश लाइट रहती है आप उसको लॉक स्क्रीन पर भी डायरेक्टली अनलॉक कर सकते हो, वो भी विदाउट अनलॉक किए फोन को। तो इस फीचर के लिए आपको क्या करना है, स्क्रीन पर बी स्वाइप करना है, आपकी फ्लैश लाइट ऑन हो जाएगी। इस फीचर को ऑन करने के लिए पहले फोन की सेटिंग में जाइए। इसके बाद आपको यहाँ स्क्रॉल करने पे देखने को मिलेगा एडिशनल सेटिंग, यहाँ क्लिक करके आपको जेस्चर एंड मोशन पर क्लिक करना है। इस फीचर के बाद आपको स्क्रीन ऑफ जेस्चर पर क्लिक करना होगा। इस फीचर को यहाँ से ऑन करेंगे, इस फीचर को यहाँ से आके ऑन कर दीजिए एंड गॉट इट पर क्लिक कीजिए। अब लॉक स्क्रीन पे जैसे आप वीकली स्वाइप करोगे आपकी फ्लैश लाइट डायरेक्टली ऑन हो जाएगी। इस तरह से आपको वी स्वाइप करना है, आपकी फ्लैश लाइट कुछ इस तरह से आपको देखने को मिल जाएगी। इस तरह से आप इसको डायरेक्टली ऑन करा सकते हो।
इसी तरीके से आप लॉक स्क्रीन पे ही अपने कैमरे ऐप्स को भी एक्सेस कर सकते हो। मतलब कैमरा ऐप्स को ओपन करना है तो इस फीचर को ऑन कीजिए। अब लॉक स्क्रीन होने पर आपको क्या करना है, अगर कैमरा ऐप्स ओपन कराना है तो ओ टाइप करना है। ओ टाइप करेंगे लॉक स्क्रीन पर आपका कैमरा ऐप्स डायरेक्टली ओपन हो जाएगा। तो इस तरह से कैमरा ऐप्स को आप एक्सेस कर सकते हो लॉक स्क्रीन पे ही। अब लॉक स्क्रीन होने पर आप गाने को प्ले कर सकते हो बहुत आसानी से, आपको अनलॉक करने की जरूरत नहीं रहेगी। तो इसके लिए आपको फिर से फोन की सेटिंग में जाना होगा, यहीं पर आ जाइए स्क्रीन ऑफ जेस्चर में। इसके बाद आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा म्यूजिक कंट्रोल, इसको ऑन कीजिए एंड गॉट it पर क्लिक कीजिए। अब गाने को प्ले करने के लिए टू फिंगर लेना है और इस तरह से डाउन करना है, आपके फोन के अंदर गाने प्ले हो जाएंगे। गाने को नेक्स्ट करना है, इस तरह से क्लिक करके गाने को नेक्स्ट कर सकते हो। गाने को प्रीव्यू करना मतलब बैक गाना चलाना है तो इस तरह से क्लिक करके गाने को बैक वाले को चला सकते हो। इसके अलावा यहाँ पे आप किसी और ऐप्स को भी ऐड कर सकते हो। अब जैसे कि आप चाहते हैं यहाँ पे ए टाइप करने पे आपके कोई फेवरेट ऐप्स ओपन हो जाए तो इस फीचर को पहले ऑन कीजिए एंड गॉट it पर क्लिक कीजिए या इस साइड क्लिक कीजिए। अब आपको यहाँ ओपन ऐप्स पर जाना है, तो यहाँ किस ऐप्स को आप सेट करना चाहते हो अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। जैसे कि आप ज़्यादातर व्हाट्सअप का यूज़ करते हो तो यहाँ पे आप व्हाट्सअप वगैरह ले सकते हैं या फिर किसी भी ऐप्स को ले सकते हैं जो भी आप ज़्यादा यूज़ करते हैं। तो आपको कुछ लेने के बाद यहाँ पे इस तरह से क्लिक करना होगा। जैसे कि मैंने गूगल पे के लिए सेलेक्ट कर लिया। अब जैसे मैं ए टाइप करूंगा लॉक स्क्रीन पर डायरेक्टली वही ऐप्स ओपन हो जाएगा। तो इस तरह से आप फ्रेंड्स आप किसी भी ऐप्स को डायरेक्टली एक्सेस कर सकते हो जो भी आपने यहाँ से आके सेट किए होंगे। तो आपको और भी फीचर यहाँ पर मिलेंगे, जैसे कि एम टाइप करने पे किसको लगाना चाहते हैं। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये तीन ऑप्शन रहते हैं, जैसे कि अनलॉक भी कर सकते हैं डायरेक्टली फोन को, इसके अलावा कॉल लगा सकते हैं डायरेक्टली किसी को, जैसे हम एम टाइप करेंगे। इस तरह से किसी फेवरेट ऐप्स को चाहें वो भी आप सेट कर सकते हैं। तो ये एक यूनिक फीचर आपको इस फोन के अंदर स्क्रीन ऑफ जेस्चर के अंदर देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको एक और फीचर मिल जाएगा डबल टैप टू बैक और टर्न ऑफ स्क्रीन। इसको जब ऑन कर लेंगे एंड गॉट it पर क्लिक करेंगे तो डबल टैप करा के आप इस तरह से स्क्रीन ऑफ होगी तो उसको ऑन करा पाएंगे। तो डबल टैप करेंगे स्क्रीन आपकी ऑन हो जाएगी। इसी तरीके से आप डबल टैप करा के स्क्रीन को लॉक भी कर सकते हो। तो इस फीचर को आप अगर चालू करना चाहते हो तो स्क्रीन पर टू फिंगर से पिंच इन कीजिए, साइड करके मोर पर क्लिक कीजिए। मोर पर क्लिक करते ही आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा डबल टैप टू लॉक, इस फीचर को ऑन कीजिए। अब आप स्क्रीन को डबल टैप करेंगे स्क्रीन आपकी ऑफ हो जाएगी, डबल टैप करेंगे स्क्रीन आप ऑन कर पाएंगे। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको डुअल मोड ऑडियो का सपोर्ट मिल जाता है, जिसका यूज करके आप किसी ब्लूटूथ से अगर गाने वगैरह चला रहे हैं और आप इस फोन में ईयरफोन लगाएंगे तो आप दोनों चीजों में एक साथ गाने सुन पाएंगे। जैसे कि आप चाहते हैं आपकी ईयरफोन में आवाज आना चाहिए और ब्लूटूथ में भी आवाज आना चाहिए, तो इस फोन के अंदर ये फीचर काफी यूनिक मिल जाता है। इसको ऑन करने के लिए आपको पहले सेटिंग में जाना होगा, रियलमी लैब देखिएगा लास्ट में, इस पर क्लिक करना होगा। इसके बाद आप डुअल मोड ऑडियो के लिए क्लिक कीजिए एंड आपको अपनी ब्लूटूथ वगैरह सेलेक्ट करनी है तो आप यहाँ पे सेट कर पाओगे। इस फोन में आपको आईफोन जैसा फीचर मिल जाता है जो कि आपके पंच होल डिस्प्ले की मदद से। तो यहाँ पे आपको मिनी कैप्सूल पर क्लिक करना है, इस फीचर को ऑन कर लेना है। चार्जर वगैरह इस फोन के अंदर प्लग इन करेंगे, वैसे आपको जो यहाँ पे देखने को मिल रहा है पंच होल कैमरा, इसके बराबर से एक आपको नोटिफिकेशन होगी, जैसे कि सेम आपको आईफोन के फोनों में देखने को मिलती है। तो ये एक मिनी फीचर मिल जाता है आपको इस फोन के अंदर, जो कि यहाँ पे आके आप इसका यूज कर सकते हैं। इस फोन के अंदर आप स्लीप कैप्सूल को सेट कर सकते हैं, मतलब इस फोन को आप शेड्यूल कर सकते हैं कि इस टाइम आपका फोन यहाँ पे स्लीप पर जाना चाहिए। इस तरह से फ्रेंड्स आपको इस फोन के अंदर रियलमी लैब के अंदर ये फीचर मिल जाएंगे। होम स्क्रीन पर आप ट्रांजैक्शन को ऐड कर सकते हो, जैसे कि पेज को चेंज करते हैं तो एक ट्रांजैक्शन आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो, जिसके लिए स्क्रीन पर टू फिंगर से पिंच इन करके आपको गॉट इट पर क्लिक करना होगा। ट्रांजैक्शन पर क्लिक करके आप यहाँ पे देख पाओगे बहुत अलग-अलग तरीके के आपको ट्रांजैक्शन देखने को मिलेंगे, जिनको आप यहाँ से क्लिक करके लगा सकते हो, ऐड कर सकते हो। जैसे कि मुझे ये अच्छा लगता है, मैं इसको अप्लाई करूंगा। तो अब मैं पेज को चेंज करूंगा तो कुछ इस तरह से मुझे स्मार्ट स्लाइड बार मतलब यहाँ पे देख सकते हो कुछ ट्रांजैक्शन इस तरह से देखने को मिल जाएंगे। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको स्क्रीनशॉट के अलग-अलग फीचर मिल जाते हैं, जैसे कि इस फोन में थ्री फिंगर से डाउन करने पर स्क्रीनशॉट लेना, यहाँ पे इस तरह से इस फोन में थ्री फिंगर से डाउन करने पर स्क्रीनशॉट ले पाओगे। यहाँ पे ट्यूटोरियल आपको देखने को मिलेगा, तो यहाँ गॉट इट पर क्लिक कीजिए, आपको ट्यूटोरियल देखना है तो देख भी सकते हो। इसके अलावा फोन का volume down button and power button एक साथ प्रेस करेंगे तब भी आप इस फोन में स्क्रीनशॉट को ले पाएंगे। अगर चाहें तो इस फोन में लॉन्ग स्क्रीनशॉट लेना तो वो भी ले सकते हो। उसके लिए आप थ्री फिंगर से डाउन कीजिए, आपका स्क्रीनशॉट आ जाएगा। स्क्रॉल पर क्लिक कीजिए, स्क्रॉल ऑटोमेटिक हो जाता है। इसको जितना लॉन्ग करना है इस तरह से स्क्रॉल करा के आप भी लॉन्ग कर सकते हो या डन करके इसको सेव कर सकते हो। इसके अलावा आप यहाँ पे क्रॉप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, जो कि यूनिक फीचर है इस फोन का। आप चाहते हैं केवल इस एरिया का आप स्क्रीनशॉट लेना तो स्क्रीन पर थ्री फिंगर से होल्ड करके रखेंगे तो आपको सिलेक्शन मिल जाएगा। अब जिस साइड साइड का आपको स्क्रीनशॉट चाहिए वो आप यहाँ पे इस तरह से सेट कर सकते हो। यहाँ पे डन करा के इसको आप सेव करा सकते हो। इसके अलावा यहाँ पे एक और फीचर मिल जाता है, जैसे कि इस तरह से आपने ले लिया, आप चाहें तो गोल टाइप स्क्रीनशॉट भी इस फोन में बना सकते हो। तो उसके लिए फिर से आपको स्क्रीन पर थ्री फिंगर से होल्ड रखना है। इसके लिए इस ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। अब एरिया सेलेक्ट करनी है जिस एरिया का आप स्क्रीनशॉट चाहते हो। आप यहाँ सेव कर दीजिए तो इस तरह से गोल्ड स्क्रीनशॉट आपका देखने को मिलेगा। आप अपने हिसाब से भी सेट कर सकते हो, जिस एरिया का स्क्रीनशॉट चाहिए आप केवल इस तरह से सेलेक्ट करके भी बना सकते हो स्क्रीनशॉट। फिर से स्क्रीन पर थ्री फिंगर से होल्ड कीजिए एंड इस ऑप्शन पर क्लिक कीजिए। अब एरिया अपने हिसाब से आप सेट कर सकते हैं जिस एरिया का आपको स्क्रीनशॉट चाहिए। तो इस तरह से भी आप इस फोन में स्क्रीनशॉट को बना के सेव कर सकते हो, डायरेक्टली शेयर कर सकते हो। कुछ एडिट वगैरह करना है तो वो भी आप बहुत आसानी से कर पाओगे। आपका कंट्रोल पैनल आपको देखने को मिलेगा। इसको जब आप ओपन कराएंगे तो यहाँ पर भी स्क्रीनशॉट दिखेगा, इस पर क्लिक करके भी आप डायरेक्टली स्क्रीनशॉट भी बना सकते हो। इस फोन में स्मार्ट स्लाइड बार देखने को मिलता है, जिसकी मदद से भी स्क्रीनशॉट ले सकते हो और स्मार्ट स्लाइड बार में और भी एडवांस फीचर मिल जाएंगे आपको। तो चलिए स्मार्ट स्लाइड बार ऑन करने के लिए फोन की सेटिंग में, और यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पे आने के बाद स्पेशल फीचर, इस पर जैसे आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा स्मार्ट स्लाइड बार। इसको यहाँ से क्लिक कीजिए और इसको ऑन कर दीजिए। ऑन करने पे आपको स्मार्ट स्लाइड बार यहाँ देखने को मिलेगा। इसको इस तरह से ओपन करा के स्क्रीनशॉट ले सकते हो, स्क्रीन को ट्रांसलेट कर सकते हो, मैसेज वगैरह खोल सकते हो और किसी भी ऐप्स को भी एक्सेस कर सकते हो। अब यहाँ पे ये तो आपका स्क्रीनशॉट यहाँ से क्लिक करके ले ही पाएंगे। चलिए और वो के बारे में बता देते हैं। अब जैसे कि आपने यहाँ से क्लिक कर दिया, आपका स्क्रीनशॉट इस फोन में मिल जाएगा। इसके अलावा यहाँ पे किसी ऐप्स को आप यूज करना चाहते हो तो यहाँ से डायरेक्ट एक्सेस कर सकते हो। एडिट करने के लिए आप एडिट पर क्लिक करके किसी भी फेवरेट ऐप्स को आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। अब जैसे कि मुझे क्रोम की ज़्यादा जरूरत रहती है तो मैं क्रोम को यहाँ इस तरह से ऐड कर लूंगा, यहाँ डन करूंगा तो यहाँ क्रोम को डायरेक्टली कुछ इस तरह से हम पॉपअप मिनी विंडो में यूज कर सकते हैं, मतलब फ्लोटिंग विंडो में ये आ जाएगा। तो इस तरह से हम इसको डायरेक्टली एक्सेस कर सकते हैं किसी ऐप्स की मदद से। मतलब जैसे कि हम यहाँ पे गैलरी में, गैलरी में अब चाहते हैं हम दूसरा ऐप भी ऐप्स को यूज करना, तो इस तरह स्लाइड बार को ओपन करा के किसी दूसरे ऐप्स को भी डायरेक्ट कुछ इस तरह से एक्सेस हम कर सकते हैं। तो ये काफी यूनिक फीचर इस फोन के अंदर आपको मिल जाता है। इसको आप रिसाइज वगैरह कराना चाहें करा सकते हैं, नहीं तो आप इस तरह से इसको पॉपअप में भी डाल सकते हो। तो यहाँ इस साइड चाहें तो इस साइड डाल सकते हैं, नहीं तो इस साइड डालना चाहें इस साइड भी आप डाल सकते हो। इसको क्लोज करना चाहते हैं कर सकते हैं, डायरेक्टली इसको रिसाइज कर सकते हैं, फुल स्क्रीन कर सकते हैं। ये सब फीचर इस फोन में आपको मिल जाएंगे। इस फोन की बैटरी परसेंटेज स्टाइल को आप बदल सकते हो। तो इसको आपको बदलने के लिए आपको फोन की सेटिंग में जाना होगा।
इसके बाद आपको नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार पर क्लिक करना है। आपको स्टेटस बार पर क्लिक करना है एंड यहाँ पे आपको बैटरी स्टाइल देखने को मिलेगा। यहाँ क्लिक करके आप देख सकते हो तीन ऑप्शन है, जो भी आपको बैटरी स्टाइल अच्छा लगे उसको आप सेट कर सकते हो। अब आप यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस तरह से आपको बैटरी स्टाइल देखने को मिल जाएगी। इस फोन में आपको नेट स्पीड मीटर का भी सपोर्ट मिल जाता है। आप इस फोन में क्या नेट स्पीड आ रही है उसके बारे में भी जान सकते हो, जिसके लिए आपको रियल टाइम नेटवर्क स्पीड को ऑन करना है। अब आपके फोन में क्या नेट स्पीड आएगी वो अपने स्टेटस बार में अब आप देख पाओगे। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको स्प्लिट स्क्रीन का भी सपोर्ट मिल जाता है, मतलब एक ही स्क्रीन पर दो ऐप्स को आप एक साथ यूज कर सकते हो। उसके लिए आपको पहले किसी एक ऐप्स को ओपन करना है, थ्री फिंगर लेके इस तरह से अप कर देना है। अप करते ही वही एप्लीकेशन आपको ऊपर की ओर चली जाएगी। नीचे की ओर किसी भी दूसरे ऐप्स को आप यूज कर सकते हो कुछ इस तरह से ओपन करा के। अब जैसे कि मैं यूट्यूब के साथ क्रोम ब्राउजर को भी एक्सेस कर पा रहा हूँ, तो दोनों ऐप्स को एक तरह से एक्सेस कर सकते हैं। एक ऐप्स को आप ज़्यादा एरिया में भी यूज कर सकते हो, जैसे कि इस समय बराबर एरिया में है, आप चाहें तो यहाँ क्लिक करके इस तरह से एक ऐप्स को ज़्यादा एरिया में भी ला पाओगे। किसी एक को क्लोज करना है या फिर आप चाहते हो किसी एक ऐप्स को यूज करना, तो यहाँ पे जैसे कि आपको ऊपर वाला क्लोज करना है तो इस तरह से अप करा के ऊपर वाले को क्लोज कर सकते हो, डाउन करा के आप नीचे वाले को क्लोज कर सकते हो। तो नीचे को डाउन करेंगे तो फुल ऊपर वाला ऐप्स हो जाएगा, अगर नीचे वाले को ऊपर करते तो नीचे वाला ऐप्स आपको फुल स्क्रीन में आ जाता। इस फोन को जब आप पावर ऑफ करते हो तो यहाँ पे आपके गूगल असिस्टेंट डायरेक्टली ओपन हो जाता है। पावर जो ऑन ऑफ स्विच है वो आपके ऑप्शन नहीं खुलता, तो उसको आप लगाने के लिए अपने फोन की सेटिंग में जाइए। इसके बाद आपको एडिशनल सेटिंग पर क्लिक करना है। यहाँ पे आपको पावर बटन का ऑप्शन दिखेगा, यहाँ क्लिक करके आपको power and hold button press button पर क्लिक करके पावर मेनू पर सेलेक्ट करना है। आप प्रेस एंड होल्ड करके पावर बटन का जो ऑन ऑफ पावर बटन का जो ऑप्शन रहेगा वो आपके सामने खुल जाएगा, तो इसको आप बहुत आसानी से इस तरह से सेट कर सकते हैं। इस फोन में किसी भी ऐप्स को आप फ्लोटिंग विंडो में ला सकते हो। उसको लाने के लिए पहले उस ऐप्स को इस तरह से ओपन कर लीजिए और यहाँ पे रिसेंट बटन को प्रेस कीजिए, थ्री डॉट पर क्लिक करके आपको फ्लोटिंग विंडो पर क्लिक करना है, तो आपका ये ऐप्स फ्लोटिंग विंडो में ओपन हो जाएगा। इस पर जब क्लिक करेंगे तो रिसाइज भी हो जाता है। इसको यहाँ पर क्लिक कर देंगे, यहाँ इस आइकन पर तो क्लोज हो जाएगा और यहाँ पर क्लिक करेंगे तो फुल स्क्रीन में आ जाएगा। यहाँ इस तरह साइड करेंगे तो फ्लोटिंग विंडो में कुछ इस तरह से चला जाएगा। तो इस तरह से आप फ्लोटिंग विंडो का इस फोन में यूज कर पाएंगे बहुत आसानी से। इस फोन में आपको थ्री बटन नेविगेशन देखने को मिलते हैं, चाहे तो इन्हें हटा के इस फोन में जैसा नेविगेशन को सेट कर सकते हैं, जिसके अलावा यहाँ पे आप जैसा नेविगेशन की मदद से कुछ ऐप्स को भी एक्सेस कर पाएंगे। तो चलिए उनको सेट करने के लिए पहले फोन की सेटिंग में जाइए और यहाँ से स्क्रॉल डाउन करके आपको जाना रहेगा एडिशनल सेटिंग पर। इस पर जाने के बाद सिस्टम नेविगेशन पर क्लिक कीजिए। इसके बाद आपको जेस्चर नेविगेशन के लिए क्लिक करना है एंड कैंसिल पर क्लिक करना है। आपके जेस्चर नेविगेशन सेट होंगे, एक लाइन आपको दिखेगी, आप चाहें तो इसको क्लिक करा के यहाँ से हाइड कर सकते हो। इसके अलावा आपको ये फीचर ऑन करना है। आप किसी एक ऐप्स की मदद से आप दूसरे ऐप्स में बहुत आसानी से जा सकते हैं अपनी जेस्चर की मदद से। तो इस फीचर को और ऑन कर लीजिए, क्योंकि ये फीचर आपके काम आएगा जब भी आप अपने फोन को बैक बटन को प्रेस कराएंगे आपका फोन वाइब्रेट होगा। अब जैसे कि आप यहाँ पे सेटिंग यूज कर रहे हैं, सेटिंग से पहले आप ये आप यूट्यूब का यूज कर रहे थे, उससे पहले आप यूज कर रहे थे अपने क्रोम ब्राउजर का, तो आप एक ऐप से दूसरे ऐप्स के अंदर बहुत आसानी से कुछ इस तरह से क्लिक करा के स्विच कर पाएंगे। तो यहाँ पे आप इस तरह से क्लिक करते जाइए, जितने बैकग्राउंड के अंदर आपके ऐप्स यूज हो रहे होंगे वो सभी ऐप्स को आप इस तरह से क्लिक करा के स्विच कर पाएंगे। तो यहाँ पे इस साइड लाने के लिए इस साइड क्लिक करके इस साइड कर सकते हैं, इधर वाले को इस साइड लाने के लिए इस तरह से क्लिक करके इसका यूज कर सकते हैं। तो ये यूनिक फीचर इस फोन के अंदर आपको एडवांस फोन मिल जाता है इस फोन में। इस फोन में फ्रेंड्स अपने फोटो और वीडियो को बहुत आसानी से कर सकते हो। इस फोन में बाई डिफॉल्ट काफी यूनिक फीचर मिल जाता है आपको। तो उसके लिए आपकी जो गैलरी है वो आपको ओपन कर लेनी है। यहाँ तीन ऑप्शन में से किसी पर एक बार आप टैप एंड होल्ड कीजिए, आपको एक प्राइवेसी पासवर्ड सेट करना रहेगा। तो सेट पासवर्ड पर क्लिक करके आप कोई छह अंक का पासवर्ड सेट कर सकते हैं, नहीं तो पैटर्न लॉक भी सेट कर सकते हैं, चार अंक का भी लॉक लगा सकते हैं। जिसके लिए इस ऑप्शन पर पहले क्लिक कीजिए। अब किस लॉक को आप रखना चाहते हैं अपनी प्राइवेसी के लिए उसको आपको क्लिक करना होगा। इसके बाद अपना प्राइवेसी वगैरह जो भी लॉक बनाना चाहते हैं वो डाल दीजिए। एंड इसके बाद एक सिक्योरिटी क्वेश्चन में आपके फादर नाम पूछा जाता है, तो अपने फादर्स नेम डाल सकते हैं, नहीं तो अपना नाम डाल के इसको आप सेव कर सकते हैं। इसके बाद आपका प्राइवेट सेव बन जाएगा। गॉट इट पर क्लिक करके प्लस के आइकन पर जाइए। जिस फोटो को हाइड करना है उसको आप यहाँ से मल्टीपल सेलेक्ट कर सकते हैं, नहीं तो एक फोटो हाइड करना है तो एक को भी सेट करके सेट प्राइस पर क्लिक करके उसको हाइड करा सकते हैं। एक और फीचर मिल जाता है हाइड करने का, चलिए उसके बारे में और जानते हैं। तो एल्बम पर क्लिक कीजिए, उस फोल्डर के अंदर जाइए जिसमें से फोटो या वीडियो हाइड करना है। इस तरह से उस पर क्लिक करके उस पर टैप एंड होल्ड करना है जो भी हाइड करना है, और उसके बाद आपको देखने को मिलेगा हाइड, इस पर क्लिक कर दीजिए, ये हाइड हो जाएगा। अब इनको एक्सेस करने के लिए फिर से ही तीनों में से किसी पर टैप एंड होल्ड कीजिए, जो भी एक्सेस करना है, फिर आप यहाँ पे अपने लॉक लगा के अपने फोटो और वीडियो को देख पाओगे। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको वन हैंडेड मोड का भी सपोर्ट मिल जाता है। मतलब इस फोन को एक हाथ से अगर यूज करना है तो आसानी से कर सकते हो। उस फीचर को ऑन करने के लिए पहले सेटिंग में जाइए, यहाँ एडिशनल सेटिंग पर क्लिक कीजिए। इसके बाद आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा वन हैंडेड मोड, इसको आपको यहाँ आके ऑन करना है। अब इस फोन का वन हैंड मोड यूज करने के लिए आपको इस तरह से क्लिक करना होगा, आपका फोन वन हैंडेड मोड पे आ जाएगा। अब इसको आप बहुत आसानी से एक हाथ से यूज कर सकते हो। इसको रिमूव करने के लिए ब्लैंक एरिया में क्लिक करेंगे, ये रिमूव भी हो जाएगा। तो इस तरह से इस फोन को वन हैंड मोड में ला सकते हो तो आसानी से। इसके लिए आपके इस फोन में जैसा नेविगेशन सेट होना चाहिए तभी इस फोन के अंदर वन हैंडेड मोड का आप यूज कर पाएंगे। तो उसके लिए आपको यहाँ पे सिस्टम नेविगेशन को हटा के जैसे नेविगेशन सेट करने रहेंगे तभी आप इस फोन में जैसा नेविगेशन का यूज करके इस फोन में वन हैंडेड मोड का यूज कर पाएंगे। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको स्क्रीन रिकॉर्डर भी देखने को मिल जाता है। स्क्रीन रिकॉर्ड करने के लिए अपने कंट्रोल पैनल को जब आप ओपन करेंगे तो यहाँ कहीं भी आपको नहीं देखने को मिलेगा, तो उसको आप ऐड कर सकते हैं अपने कंट्रोल पैनल के ही अंदर। तो इसके लिए आप थ्री डॉट पर क्लिक करके एडिट टाइटल पर क्लिक कीजिए। नीचे की ओर आपको स्क्रीन रिकॉर्डर देखने को मिलेगा, तो यहाँ पे आप उसको सर्च कर सकते हैं। सर्च करने के बाद आपको यहाँ इस तरह से इनको साइड करना है और प्लस पर क्लिक करना है, तो ये ऊपर ऐड हो जाएगा। मोर और भी कंट्रोलर आपको यहाँ देखने को मिलते हैं, उनको भी आप यहीं पे इस तरह से क्लिक करा के ऐड कर पाएंगे। तो इस तरह से ये ऐड हो चुका है। इसकी आप सेटिंग अलग अलग तरीके से कर सकते हैं और इस फोन में स्क्रीन रिकॉर्डिंग को कर सकते हैं। इसकी सेटिंग को करने के लिए इस पर टैप एंड होल्ड करेंगे, आप स्क्रीन रिकॉर्डर की सेटिंग में आ जाते हैं। स्क्रीन रिकॉर्ड होते समय अगर आप सिस्टम साउंड को ऑन करना चाहते हैं, मतलब जो फोन के अंदर चले वो रिकॉर्ड होना चाहिए, तो इस फीचर को ऑन रहने दीजिए। अगर आप चाहते हो जो आप बोले वो भी रिकॉर्ड होना चाहिए तो इस फीचर को ऑन कीजिए, जो अब आप बोलेंगे वो भी रिकॉर्ड होगा, फोन में चलेगा वो भी रिकॉर्ड हो जाएगा। यहाँ पे डेफिनेशन पर क्लिक करके आप ये सेट कर सकते हैं किस क्वालिटी में आपकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन होना चाहिए, तो यहाँ पे आके आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। स्क्रॉल डाउन करने पे रिकॉर्ड फ्रंट कैमरा वीडियो का भी ऑप्शन रहता है, इसको ऑन करने पे जब भी आप वीडियो रिकॉर्डिंग करेंगे तो आपका जो कैमरा रहेगा इसकी मदद से आपकी वीडियो भी रिकॉर्ड होगी और साथ में स्क्रीन रिकॉर्ड भी हो जाएगी। यहाँ आपको शो स्क्रीन टच का ऑप्शन रहेगा, इसको ऑन करने पे जहां जहां आप टैप किए होंगे स्क्रीन रिकॉर्डिंग होते समय वो आप वीडियो में देख पाएंगे। तो इस तरह से फ्रेंड्स आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग की सेटिंग को कर पाएंगे इस फोन के अंदर। इस फोन में फ्रेंड्स आपको डार्क मोड का भी सपोर्ट मिल जाता है। डार्क मोड को ऑन करने के लिए कंट्रोल पैनल को ओपन करके साइड करेंगे तो यहाँ पे आपको डार्क मोड वगैरह नहीं मिल सकता है देखने को। तो सिंपल उसी तरीके से आप ऐड कर सकते हैं। अगर मिल रहा है तो यहाँ क्लिक करके डायरेक्टली आप इसको सेट कर सकते हैं, डायरेक्टली सेट हो जाता है। इसको आप अपने हिसाब से सेट भी कर सकते हो, जिसके लिए आप इस पर टैप एंड होल्ड कीजिए। आप यहाँ पे आ जाएंगे सेटिंग में। तो डार्क मोड सेटिंग में जब आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे, मिडिल एंड यहाँ पे देख सकते हैं तीन ऑप्शन है। जो भी आपको डार्क मोड अच्छा लगे उसको आप सेट कर सकते हो और अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे आपको ये फीचर काफी एडवांस मिल जाता है। और यहाँ पे एक चीज और मिल जाती है इस फोन को, जो डार्क मोड आएगा इसको आप dark mode sunset to sunrise के लिए सेट कर सकते हैं। मतलब नाइट होने पे ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगा और दिन होगा वैसे ऑटोमेटिकली डिसेबल हो जाएगा। तो इसके लिए शेड्यूल पर क्लिक करके आप इसको ऑन करके इसको ऑप्शन को सेलेक्ट रखिए तो ऑटोमेटिकली ऑन होगा, ऑटोमेटिकली डिसेबल हो जाया करेगा। इस फोन में फ्रेंड्स आपको ऐप लॉक का भी सपोर्ट मिल जाता है। इस फोन में ऐप लॉक भी बहुत आसानी से आप सेट कर सकते हो। तो उसके लिए फोन की सेटिंग में जाइए, स्क्रॉल डाउन करके आपको देखने को मिलेगा प्राइवेसी। इस ऑप्शन पर जैसे आप क्लिक करते हो आपको प्राइवेसी पर क्लिक करना होगा एंड ऐप लॉक के लिए सेलेक्ट करना है। अब आप क्या ऐप लॉक रहना चाहते हो प्राइवेसी में आप वो सेट कर पाएंगे। तो यहाँ पे ऑन करेंगे, वैसे आपको सेटिंग पर क्लिक करना होगा। इसके बाद आप प्राइवेसी जो भी रखना चाहते हैं वो सेट कर सकते हो। अगर छह अंक का पासवर्ड वगैरह सेट करना है तो कर लीजिए, नहीं तो आप चार अंक का लगा सकते हैं, पैटर्न लॉक भी सेट कर सकते हैं। तो यहाँ आप इस ऑप्शन पर क्लिक करके उसको सेट कर पाएंगे। जो भी आपको लॉक रखना है अपने ऐप लॉक के लिए वो सेट कीजिए। एंड इसके बाद आपको दो बार सेम वही लॉक सेट करना रहेगा जो भी आपने सेट किया हुआ है। एक बार यहाँ पे आपका आएगा फादर्स नेम, तो यहाँ पे आप सिक्योरिटी क्वेश्चन में अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। इस आइकन पर क्लिक कीजिए। अब जिस ऐप्स को लॉक करना है यहाँ क्लिक करके आप लॉक कर पाओगे। इसके बाद इसको आप अनलॉक किस तरह से करना चाहते हो वो भी आप कर सकते हैं सेट। तो सेटिंग आइकन पर क्लिक करके अनलॉक मेथड पर क्लिक करना है और यहाँ से अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लीजिए जिससे भी आप इसको अनलॉक करना चाहते हो। इसके बाद लॉक सेटिंग भी कर सकते हैं, जैसे इस पर क्लिक करेंगे, आप चाहते हैं हर बार क्लोज करके ऐप्स को ओपन कीजिए, हर बार लॉक पूछे तो एग्जिट द ऐप को सेट करके आप वो भी सेट कर पाएंगे। इस फोन के अंदर आपको हाइड ऐप्स का भी सपोर्ट मिल जाता है। इस फोन में आप ऐप्स को भी बहुत आसानी से हाइड कर सकते हैं। तो उसके लिए भी फ्रेंड्स आपको फिर से फोन की सेटिंग में जाके स्क्रॉल डाउन करके आपको प्राइवेसी ऑप्शन पर जाना है और फिर से आपको प्राइवेसी पर क्लिक करके अपने हाइड ऐप्स पर क्लिक करना है। अब सेम वही प्रोसेस रहेगा, आप जैसे किसी को क्लिक करेंगे आपको प्राइवेसी पासवर्ड सेट करना रहेगा। तो यहाँ पे जो भी प्राइवेसी पासवर्ड सेट करना है वो कर लीजिए, यहाँ पे चेंज भी कर सकते हैं, ये मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। इसको सेट करने के बाद आपको यहाँ पे फिर से ही अपने सिक्योरिटी क्वेश्चन में एक नाम वगैरह सेट करके यहाँ पे इस तरह से ऑप्शन फिर आपके सामने आ जाएगा। अब यहाँ पे आप एक एक्सेस कोड बना सकते हो, जो भी आप ऐप्स को हाइड किए हुए हैं उनको एक्सेस करने के लिए कोड बनाना रहेगा। तो सेटिंग पर क्लिक करके आप एक्सेस कोड बना सकते हो। एक्सेस कोड में एक अंक से लेके सोलह अंक तक का कोई भी डिजिट कोड बना सकते हो, चाहे वो आपका मोबाइल नंबर हो सकता है या फिर आपका कोई भी नंबर यहाँ पे डाल के आप सेट कर सकते हो। इस तरह से डालने के बाद आपको हैश टाइप करना है, ये आपका बन जाएगा। इस आइकन पर क्लिक करके आप डन कर दीजिए, ये आपका ऐप्स हाइड हो जाएगा जो भी आपने सेलेक्ट किया था। अब किसी भी ऐप्स को हाइड करने के लिए एक क्लिक में आप उस तरह से क्लिक कर दीजिए, ये हाइड हो जाता है। इसको एक्सेस करने के लिए आपका डायलर आपको ओपन करना होगा। जो भी आपने कोड बनाया था वो कोड आपको यहाँ लगा देना है। जैसे आप हैश टाइप करेंगे आपके सामने हिडन ऐप्स आपको देखने को मिल जाएंगे। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको एपड्रॉइड सेट हुआ देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप जैसे अपने ऐप्स को ओपन कराएंगे तो यहाँ पे एक प्रॉब्लम भी देखने को मिलती है। इसको ओपन कराते ही कीबोर्ड आपका ओपन हो जाता है। इसको भी हाइड कर सकते हैं, नहीं तो आप चाहें तो अपनी होम स्क्रीन पर सभी ऐप्स को भी शो करा सकते हैं। इसके लिए स्क्रीन पर टू फिंगर से पिंच इन करके मोड पर जाइए। मोड पर जाने के बाद आपको यहाँ क्लिक करना होगा होम सेटिंग पर। होम स्क्रीन सेटिंग पर जब मोड पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको इस फीचर को डिसेबल करना है एंड इन यूज पर क्लिक करना है। अब अपने ऐप्स को ओपन कराएंगे तो आपका कोई भी कीबोर्ड वगैरह ओपन नहीं होगा। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं आपके एपड्रॉइड यहाँ पे हट जाना चाहिए तो यहाँ पे आप स्टैंडर्ड मोड का भी यहाँ पे यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको क्लिक करके इस ऑप्शन को सेलेक्ट करना है एंड अप्लाई करना है, तो सभी ऐप्स आपकी होम स्क्रीन पर आपको देखने को मिलेगा। तो आप इस तरह से स्टैंडर्ड मोड भी इस फोन के अंदर यूज कर पाएंगे। इस फोन की जो लॉक स्क्रीन क्लॉक्स आप देख पा रहे हैं, इसका आप स्टाइल चेंज कर सकते हैं। जैसे कि इस समय इस तरह से देखने को मिल रहा है, आप इसका स्टाइल चेंज कर सकते हैं। इसके लिए स्क्रीन पर टू फिंगर से पिंच इन करके साइड के मोड, मोड पर जाइए। मोड पर जाने के बाद आपको यहाँ देखने को मिलेगा स्क्रॉल डाउन करने पे क्लॉक स्टाइल। इस पर क्लिक करके आप इस तरह से वर्टिकल को भी सेट कर सकते हैं। अब लॉक स्क्रीन पे इस तरह से आपकी जो क्लॉक्स है वो देखने को मिलेगी। लॉक स्क्रीन करके जब आप अनलॉक करते हैं अपनी स्क्रीन को तो हर बार में एक नया वॉलपेपर आपको देखने को मिलता है। आप चाहें तो इसको डिसेबल कर सकते हैं या फिर आप इसको बंद भी अपने हिसाब से करके यहाँ पे अपने हिसाब से भी सेट करा सकते हैं। तो यहीं पर आना है आपको home screen and lock screen पर, यहाँ देखने को मिलेगा ग्लांस फॉर रियलमी, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर कैटेगरी एंड लैंग्वेज के लिए सेलेक्ट करके अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं किस टाइप की आपकी कैटेगरी के वॉलपेपर आपकी स्क्रीन पर शो होना चाहिए। तो चूज कैटेगरी पर क्लिक करके आप इसको बहुत आसानी से चूज कर पाएंगे। भाषा को सेलेक्ट कर सकते हैं, किस भाषा में वॉलपेपर आपको दिखाई देना चाहिए ये भी आप सेट कर सकते हैं। नहीं तो बंद करने के लिए यहाँ से क्लिक कर दीजिए, आपके वो बंद हो जाएंगे। इस तरह से ग्लांस फॉर रियलमी को आप बहुत आसानी से सेट कर सकते हैं। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको डुअल ऐप्स का भी सपोर्ट मिल जाता है। डुअल ऐप्स को बनाने के लिए फोन की सेटिंग में जाकर स्क्रॉल डाउन कीजिए, आपको यहाँ देखिएगा ऐप्स, इस ऐप्स ऑप्शन पर जब क्लिक करते हैं तो ऐप क्लोनर देखने को मिलेगा, यहाँ क्लिक कीजिए। जो भी ऐप्स आपको यहाँ देखने को मिलते हैं इस फोन के अंदर उन्हीं का आप क्लोन इस फोन के अंदर बना पाएंगे। इसके साथ साथ आप उसका रीनेम भी कर सकते हो। जैसे कि फोन पे मैंने यहाँ पे क्लोन किया, क्लोन होने के बाद आपकी स्क्रीन पे ही आपके नाम से देखने को मिलेगा, जो भी आपने इसको नाम दिया है। उसको क्लोन होने के बाद यहाँ रीनेम का ऑप्शन देखिएगा, यहाँ क्लिक करना है। जो भी नाम इसको आप देना चाहते हो यहाँ पे आप नाम दे दीजिए, ये आपके नाम से आपके डेस्कटॉप पे देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पे आके देख सकते हो आपके नाम से ये ऐप्स आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि यहाँ पे अभी आप सर्च करके यहाँ पे टाइप करके देख सकते हो। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको डिजिटल वेलबींग का सपोर्ट मिल जाता है, जिसका यूज करके आप इस फोन के अंदर ये जान सकते हो दिन में कितनी नोटिफिकेशन आई थी, फोन कितनी बार अनलॉक हुआ था, किस, किस ऐप्स का आपने ज़्यादा यूज किया था, कितने टाइम आपकी स्क्रीन ऑन रही थी। तो इसको जानने के लिए आपको सेटिंग में जाके डिजिटल वेलबींग पर क्लिक करना है। या आने के बाद आप ये चेक कर सकते हैं दिन में डेटा कितना यूज हुआ आपका, किस ऐप्स में हुआ, किस टाइम किस ऐप्स को आपने ज़्यादा यूज किया था, ये सब आप यहाँ चेक कर सकते हो। यहाँ डैशबोर्ड पर क्लिक करके आप बहुत आसानी से सब जान सकते हो दिन का किस किस टाइम आपका फोन यूज हुआ था। तो इस तरह से फ्रेंड्स आपको डिजिटल वेलबींग का सपोर्ट भी इस फोन के अंदर मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स ये कुछ यूनिक फीचर्स है इस फोन के जिनके बारे में आज की इस वीडियो में आपको बता चुका हूँ। अगर फ्रेंड्स आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को जरूर से लाइक कीजिए। चैनल पे पहली बार आए थे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.